गाइस जो STL होती है वो C प्लस प्लस की जान है, C प्लस प्लस की शान है। और आज के इस वीडियो में STL को बहुत ढंग से हम कवर करेंगे। अगर बाय एनी चांस आप लोग कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग करना चाहते हो तो आप लोगों को C प्लस प्लस की STL सीखनी ही पड़ेगी। और उसका मैं रीज़न बताता हूँ आपको, थोड़ा सा बात करते हैं इस बारे में भी। कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग देखो क्या होता है कि जब आप लोग एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में होते हो, चाहे आप इंटरव्यू दे रहे हो, चाहे आप कोई कंपटीशन में हो, कहीं भी आप लोग हो सकते हो, ठीक है। अगर आप इस तरह के किसी एनवायरनमेंट में हो तो क्या होगा कि आप लोगों के पास लिमिटेड टाइम होगा, ठीक है, लिमिटेड टाइम होगा और आप लोगों को कुछ चीज़ें C प्लस प्लस के अंदर अगर आप STL यूज़ नहीं करोगे तो आपको इंप्लीमेंट करनी पड़ेंगी। फॉर एग्जाम्पल आप लोग एक रिसाइजेबल एरे जो कि आप किसी स्ट्रैटेजी से उसको रिसाइज कर सकते हो, वो आपको खुद से हो सकता है इंप्लीमेंट करना पड़े, या हो सकता है आपको एक लिस्ट को सॉर्ट करना पड़े। लिस्ट एज इन वो एक एरे हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है, लिस्ट ऑफ सम क्लासेस हो सकता है, उसको किसी भी तरह से आपको अगर सॉर्ट करना पड़ रहा है तो आप उसका क्या करोगे, खुद से फंक्शन लिखोगे, ठीक है। तो मैंने रिसाइज की स्पेलिंग गलत लिख दी, और लेट्स चेक इट. सॉर्ट मैं लिखूंगा यहाँ पर, आपको कोई एरे रिसाइज करना है या आपको कोई एरे सॉर्ट करना है, या आपको मान लो सर्च ही क्यों ना करना है, कोई एलिमेंट बाइनरी सर्च ही क्यों ना इंप्लीमेंट करना है, क्या आप लोग बाइनरी सर्च इंप्लीमेंट करोगे कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में? मुझे पता है आप लोग कर सकते हो, आप कर सकते हो, और आप लेकिन करोगे तो आप कुछ टाइम लोगे ना करने के लिए, अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में हो तो। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में हो तो आप लोगों को कुछ ऐसी चीज़ें आनी चाहिए कि आप कोड को रीयूज़ कर सको, ठीक है। क्या कर सको, कोड को रीयूज़ कर सको। और कोड को रीयूज़ आप किसके द्वारा लिखे गए कोड को रीयूज़ करोगे? आप या तो अपने कोड को रीयूज़ कर सको, लेकिन C प्लस प्लस के अंदर कुछ जेनेरिक क्लासेस और फंक्शंस होते हैं। तो बात करते हैं क्या होती है STL, ठीक है। यहाँ पर मैं लिखता हूँ अब क्या होती है STL। तो जो STL होती है उसकी फुल फॉर्म होती है सबसे पहले स्टैंडर्ड टेम्पलेट लाइब्रेरी, ठीक है, स्टैंडर्ड टेम्पलेट लाइब्रेरी। लाइब्रेरी क्यों? लाइब्रेरी किस चीज़ की होती है? जैसे आप अगर लाइब्रेरी में जाते हो तो किताबों की लाइब्रेरी होती है और अलग-अलग तरह की किताबें वहाँ पर आपको मिलती हैं। यहाँ पर आप लोगों को कुछ जेनेरिक क्लासेस और फंक्शंस मिलते हैं, ठीक है। Library of what? Library of what? Library of generic classes and functions, generic classes and functions, ठीक है।
तो जेनेरिक क्लासेस ऑफ फंक्शंस की लाइब्रेरी होती है ये। अब ये जेनेरिक क्लासेस ऑफ फंक्शंस जो होते हैं वो टेम्पलेट्स को बड़ी नज़दीकी से इस्तेमाल करते हैं। जो क्लास टेम्पलेट्स जिसकी बात मैंने ऑलरेडी करी है, अगर आपने सी प्लस प्लस की playlist एक्सेस नहीं करी है तो उसको ज़रूर करना, कम से कम टेम्पलेट देख लेना क्या होती है क्लास टेम्पलेट। और अगर आपको पता ही नहीं ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग क्या होती है तो देखो आप सीख तो जाओगे। मैंने बहुत सारे रिसोर्सेज देखी हैं जो कि डायरेक्टली वेक्टर के बारे में बात कर रही हैं, डायरेक्टली STL के बारे में बात कर रही हैं, और लोग खुश भी हैं कि ये डायरेक्ट STL बिना कुछ पढ़े। लेकिन अगर आपको समझ होगी ना टेम्पलेट वगैरह की, शुरू से आप लोग कर रहे हो ना कोई चीज़, तो जो सॉलिड पकड़ आपकी होगी वो सॉलिड पकड़ किसी और की नहीं होगी, और कंपटीशन में आपके पास इस बात की एज होगी, एक अनफेयर एडवांटेज होगी, इनफैक्ट फेयर एडवांटेज होगी यार, क्योंकि आपने टाइम लगाया है सीखने में चीज़ों को, ठीक है। तो STL की यहाँ पर मैंने काफ़ी तारीफ कर दी। बेसिकली STL क्यों यूज़ करें आप, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन आंसर करता हूँ, वाई यूज़ STL। तो एक तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप जब STL यूज़ कर रहे हो आप रीयूज़ कर रहे हो, ठीक है। आप लोग रीयूज़ कर रहे हो क्या? आप लोग रीयूज़ कर रहे हो वेल टेस्टेड, आप लोग रीयूज़ कर रहे हो well tested classes and functions, ठीक है। इनफैक्ट मैं इसको वेल टेस्टेड कंपोनेंट्स लिखूंगा। अब आप लोगों को यहाँ पर STL की थोड़ी सी हिस्ट्री बताता हूँ। STL की जो हिस्ट्री है उसके बारे में एक बात बताऊंगा। यहाँ पर HP कंपनी में के दो एम्प्लॉयज़, अलेक्जेंडर स्पेनोव, अलेक्जेंडर लिख देते हैं, एलेक्स लिख देता हूँ उनको मैं, और दूसरा हमारा मैंगली, ठीक है, उनको मैं मैंग लिख देता हूँ। हमारे एलेक्स और मैंगली भाई ने क्या किया, कुछ कंपोनेंट्स को एकजुट करके एक लाइब्रेरी, एक जनरल पर्पस टेम्पलेटाइज्ड क्लासेस और फंक्शंस एक जगह पर रखने का काम स्टार्ट किया, ताकि उसको रीयूज़ कर सकें, ठीक है, ताकि उसको रीयूज़ किया जा सके। और तब से STL जो है ग्रो ही करती गई। तो ये थी थोड़ी सी बैक हिस्ट्री STL की। यहाँ पर मैं एलेक्स और मैंगली को क्रेडिट देना चाहता था इसलिए मैंने लिख दिया यहाँ पर। But basically why use STL पे थे हम कि क्यों यूज़ करें। सबसे पहले वेल टेस्टेड कंपोनेंट्स आप लोग रीयूज़ कर सकते हो। दूसरी चीज़ क्या, दूसरी चीज़ आप टाइम सेव कर सकते हो। देखो आप लिख लोगे, आप लिख लोगे, मुझे पता है आप कर लोगे कोड बाइनरी सर्च, मुझे पता है, लेकिन आप भले ही 30 सेकंड लो, आप टाइम लोगे, आप ज़ीरो टाइम में उसको नहीं करोगे। मैं यहाँ पर टाइम सेविंग्स लिखूंगा यहाँ पर, ठीक है। तो आपकी टाइम की सेविंग्स होती हैं, ठीक है, आपकी क्या होती है, टाइम की सेविंग्स होती है। अब STL के अंदर होता क्या है, ठीक है, अब ज़रा थोड़ी सी बात करते हैं STL के कंपोनेंट्स के ऊपर भी। तो यहाँ पर मैंने बोर्ड को क्लियर कर दिया है, अब मैं बात करूंगा कंपोनेंट्स ऑफ STL की। कंपोनेंट्स ऑफ STL, ठीक है, कि STL के कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं। तो देखो STL के अंदर containers, algorithms, और iterators होते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इनको वन टू थ्री करके मार्क भी कर देता हूँ। ये हमारे कंपोनेंट होते हैं STL के अंदर, ठीक है, और ये एक दूसरे के साथ बहुत ही कोऑर्डिनेशन के साथ काम करते हैं। मैं आप लोगों को एग्जांपल देता हूँ। सबसे पहले मैं कंटेनर के बारे में बताता हूँ कि ये कंटेनर क्या होता है, ठीक है। कंटेनर एक ऑब्जेक्ट होता है जो कि डेटा स्टोर करता है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ स्टोर्स डेटा, और मैं जाऊँगा इसके अंदर डीप में, लेकिन अभी सिर्फ इतना बताता हूँ कि डेटा को स्टोर करता है। फॉर एग्जाम्पल वेक्टर, ठीक है। अब वेक्टर डेटा को स्टोर करता है, लेकिन आप लोग कहोगे कि यार एरे भी तो डेटा को स्टोर करता है। एरे डेटा को स्टोर करता है, लेकिन वेक्टर के अंदर कुछ ऐसी खूबियाँ होती हैं जो कि उसको एरे से अलग बनाती हैं, जिनके बारे में मैं बात करूंगा। और इसी तरह हमारे पास अलग-अलग तरह के कंटेनर होते हैं जिनकी अपनी-अपनी खूबी होती है, ठीक है। तो कंटेनर हमारे पास कुछ इम्प्लीमेंटेड क्लासेस हैं जो किसी ने ऑलरेडी इम्प्लीमेंट कर रखी है और आप उसको यूज़ कर सकते हो सिर्फ लाइब्रेरी इंक्लूड करके, ठीक है। तो ये जो, अ, कंटेनर्स हैं ये template classes द्वारा, ये template classes को यूज़ करते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यूज़ template classes. तो जो कंटेनर होते हैं वो template classes को यूज़ करते हैं, और, और template classes को क्योंकि ये यूज़ करते हैं इसलिए आप लोग इन कंटेनर्स को एक कैरेक्टर का कंटेनर, एक इंटीजर का कंटेनर और इन सब चीज़ों का कंटेनर भी बना सकते हो, ठीक है। तो बड़े आराम से आप लोग जो है चीज़ें यहाँ पर कस्टमाइज़ कर सकते हो। Algorithms, ठीक है। Algorithms में क्या है, algorithms की थोड़ी सी बात करते हैं। तो देखो एल्गोरिदम का क्या मतलब होता है। एल्गोरिदम का मतलब होता है कुछ सेट ऑफ प्रोसीजर जो कि आप डेटा को मैनिपुलेट करके एक रिजल्ट पर अराइव करने के लिए यूज़ कर सको, ठीक है। तो मैं अगर एल्गोरिदम की बात करूं तो कुछ algorithms हमारे होते हैं, जैसे सॉर्ट करते हो आप अगर एक एरे को, सॉर्टिंग के एल्गोरिदम होते हैं, सर्चिंग के एल्गोरिदम होते हैं। अब सर्चिंग की भी आपकी स्ट्रैटेजी क्या है इस पर डिपेंड करेगा आपका सर्च कितना फास्ट होगा। जैसे मैं अगर आपको बोलूँ कि क्या सेवन नंबर जो सेवन है वो एक एरे में प्रेजेंट है या नहीं है, तो ये सारी चीज़ें जो है आप लोगों को, अ, STL के अंदर मिलती हैं, ऑलरेडी लिखी लिखाई, ठीक है। अलग-अलग तरह के एल्गोरिदम होते हैं जो कि सर्चिंग, सॉर्टिंग, मर्जिंग, कॉपिंग, अलग-अलग तरह की चीज़ें जो है template फंक्शंस के द्वारा मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यूज़ template फंक्शंस। ये template फंक्शंस को यूज़ करता हूँ। मैं इसको ऐसे बना देता हूँ, इसको भी मैं ऐसे बना देता हूँ। तो बात यहाँ पर कहने का मतलब ये है मेरी कि आप अगर STL यूज़ करोगे तो आप किसी के द्वारा ऑलरेडी की गई मेहनत को लेवरेज कर रहे हो, विच इज़ नॉट रॉन्ग, क्योंकि आप नहीं चाहते कि आप जो है रीइन्वेंट करो व्हील को, ठीक है। S T L, use S T L is used because it's a good idea Not to reinvent the wheel, not to reinvent the wheel. अब देखो क्या होता है, व्हील तो ऑलरेडी इंप्लीमेंट हो चुका है, ये कहते हैं कि do not reinvent the wheel, wheel तो ऑलरेडी इन्वेंट हो चुका है, ठीक है। तो आप नहीं चाहोगे कि आप वो काम करो जो कि ऑलरेडी हो गया है, आप चाहोगे कि आप उसके ऊपर और काम करो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप किसी भी कार बनाने की कंपनी में जाते हो तो वो आपको सारी टेक्निक्स बता देंगे कि भाई देखो हमने ये ऑलरेडी बना लिया है और अब आपको यहाँ से करनी है इनोवेशन, यानी कि इतना हो चुका है, इसके आगे का काम करो, इतना तो हमने कर दिया है। तो STL भी वही है कि भाई आपके पास आपकी सॉर्टिंग की कैपेबिलिटी कोई टेस्ट नहीं करना चाहता, उन्हें पता है आप सॉर्ट लिख दोगे अगर आप अच्छे ठीक ठाक एक कोडर हो, लेकिन वो उसके बियॉन्ड जाते हैं और आपको टेस्ट करते हैं, आपकी कैपेबिलिटी को टेस्ट करते हैं कि अगर सॉर्ट भी आपके पास है, सॉर्ट करने की क्षमता भी है आपके पास, आपके पास एक कंटेनर भी है, आपके पास अलग-अलग तरह के containers, फॉर एग्जांपल वेक्टर्स और लिस्ट, ये सब चीज़ें हैं आपके पास, उसके ऊपर से आप क्या कर पाते हो, उसके ऊपर आपकी क्या क्षमता है। तो आपकी ये सारी कैपेबिलिटीज़ यूज़ की जाती हैं, टेस्ट की जाती हैं जब आप कोई भी कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग में जाते हो या फिर आप कोई इंटरव्यू ऐसा देते हो जिसमें कि डेटा स्ट्रक्चर algorithms का बहुत बड़ा महत्व होता है, और प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज में डेटा स्ट्रक्चर्स और algorithms को बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है। iterators की बात करते हैं, ये रह गया, इसकी बात भी कर लेते हैं। तो iterators की अगर मैं बात करूँ तो ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये एक ऑब्जेक्ट होता है। सबसे पहले ऑब्जेक्ट होता है जो पॉइंट करता है, points to a to an element in a container, ठीक है। एक बात तो ये हो गई, ये ऑब्जेक्ट होता है, पॉइंटर की तरह होता है लेकिन एक्चुअल में ये ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। ये बात आप लोगों के लिए जानना ज़रूरी है, ठीक है। और मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ इस बात को, handle just like pointers, just like pointers, बिल्कुल पॉइंटर्स की तरह ये हैंडल किया जाता है, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या करता है, ये algorithms को Containers के साथ कनेक्ट करता है और डेटा मैनिपुलेशन में बहुत ही अहम रोल प्ले करता है, ठीक है। मैं लिख देता हूँ उसको, कनेक्ट्स algorithms विद Containers, तो algorithms को Containers के साथ ये कनेक्ट करता है, ठीक है। तो तीन चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई हैं STL के अंदर होती हैं, Containers, algorithms और iterators। एक छोटा सा आप लोग को क्विक डेमो दूंगा, बहुत ही क्विक, मतलब अभी हम लोग इन चीज़ों की डेप्थ में जाएंगे, बस एक बहुत ही क्विक डेमो देना चाहूँगा। मान लो ये एक एरे है, ठीक है, मान लो ये एक वेक्टर है। अब वेक्टर क्या होता है भूल जाओ, बस ये समझ लो एक कंटेनर है, कोई भी कंटेनर है, मान लो कोई भी कंटेनर है जो डेटा को स्टोर करता है। तो मैं वेक्टर हटा देता हूँ यहाँ से, वेक्टर का नाम ही नहीं ले रहा मैं भी, मैं बस आप लोगों को बोलूँगा कि ये एक कंटेनर है, Container है ये। अब ये जो कंटेनर है ना, इसके अंदर मान लो नंबर स्टोर्ड है वन सेवन इलेवन एटीन, ये सारे नंबर स्टोर्ड हैं। अब मान लो मैं कहता हूँ इसको सॉर्ट करो, तो जब सॉर्टिंग हो रही होगी तो क्या होगा, मैं iterators का यूज़ करूंगा, यानी कि जो एल्गोरिदम है ये आइटरेटर का यूज़ करेगा to point to an element, to point to an element इस कंटेनर के अंदर, ठीक है। इस कंटेनर के अंदर के एलिमेंट को पॉइंट करने में एक ये क्या है आपका, ये आइटरेटर है, ठीक है। ये एक आइटरेटर है जो कि इटरेट करेगा इस पूरे को, इसमें कहीं भी जा सकता है, ये इसको पॉइंट कर सकता है, इसको कर सकता है, इसको, इसको इधर उधर मूव कर सकता है। और मूव कौन कराएगा इसको, एल्गोरिदम मूव कराएगा। Moves as instructed by, by the algorithm basically, ठीक है। तो as instructed by the algorithm. तो इस तरह से हम लोग जो है STL को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थे कंपोनेंट्स ऑफ STL। इंट्रोडक्शन तो मैंने आप लोगों को काफ़ी दे ही दिया, STL की जितनी तारीफ़ करूँ उतनी कम है, और आप लोगों को तारीफ़ें तो सभी सुनाते हैं यार STL की, यार ये हो सकता है, वो हो सकता है, ये वो। तो यहाँ पर हम लोग कुछ ऐसी बातें करेंगे कि जल्दी से जल्दी आप STL सबसे पहले तो यूज़ कर पाओ। मैं नहीं चाहता कि मैं बहुत बड़े कॉन्सेप्ट्स आपको बताऊँ, लंबे लंबे वीडियोस बना के, नहीं, वो यहाँ पर बिल्कुल भी मेरा मकसद नहीं है। मैं चाहता हूँ कि आप कम से कम टाइम में खुश रह पाओ, आपको मैं कम से कम टाइम में आप बोल पाओ ये मैं अब STL यूज़ कर पा रहा हूँ, ये मेरा यहाँ पर जो है मेन लक्ष्य रहेगा। लेकिन आप लोगों के बस मुझे इतना टाइम चाहिए कि मुझे आप बता, मतलब बताने दे सको, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप कहोगे कि यार पाँच मिनट में बता दो, एक मिनट में बता दो। देखो बता तो दूंगा एक मिनट में, लेकिन समझ में नहीं आएगा फिर, ठीक है, फिर यूज़ नहीं कर पाओगे, दस डाउट्स बाद में आएंगे। इससे अच्छा अभी ढंग से समझ लो एक बार, ताकि डाउट्स ना आए, ठीक है। I hope that makes sense. अगर आप लोगों ने अभी तक सी प्लस प्लस की playlist एक्सेस नहीं करी है तो उसको ज़रूर एक्सेस करना, और अगर आप लोगों को ये playlist अच्छी लगती है और लगता है ये हेल्पफुल है तो आप इसको शेयर कर सकते हो, उसका स्क्रीनशॉट लेके अपने दोस्तों के साथ, मुझे दिल से बहुत खुशी होगी। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। वीडियो लाइक करना प्लीज़ मत भूलना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.